तले हुए खाद्यपदार्थ निस्संदेह स्वादिष्ट होते हैं, लेकिन इनका बार-बार सेवन करने से आपके स्वास्थे पर गंभीर परिणाम हो सकते हैं. यहां पांच अनिवार्य कारण बताए गए हैं कि क्यों आपको तले हुए खाद्यपदार्थ खाने से बचना चाहिए? तले हुए खाद्यपदार्थ आम तोर पर ऐसे तेल में पकाए जाते हैं जिनमें संत्रिप्त और ट्रांस वसा, जैसे अस्वास्थिकर वसा की मात्रा अधिक होती है. इन वसाओं को हृदय रोग, स्ट्रोग और उच्च कॉलेस्ट्रॉल स्तर के बढ़ते जोखिम से जोड़ा गया है. इन वसाओं का बहुत अधिक सेवन आपकी धमनियों को अवरुद्ध कर सकता है और समय के साथ गंभीर हृदय संबंधी समस्याएं पैदा कर सकता है. नियमित रूप से सेवन करने पर यह वजन बढ़ाने और मोटापे में योगदान दे सकता है, क्योंकि अतिरिक्त कैलोरी शरीर में वसा के रूप में जमा हो जाती है. इसके अतिरिक्त तले हुए खाद्य पदार्थों को अक्सर उच्च कैलोरी मसालों या साइड डिश के साथ मिलाया जाता है, जिससे उनकी कैलोरी सामगरी और बढ़ जाती है. उच्च तापमान पर खाद्य पदार्थों को तलने की प्रक्रिया से एक्रिलामाइड और पॉलिसाइक्लिक एरोमैटिक हाइड्रोकार्बन पीएज जैसे हानिकारक योगिक उत्पन हो सकते हैं. ये योगिक स्तन, प्रोस्टेट और कॉलोरेक्टल कैंसर सहित कुछ कैंसर के बढ़ते जोखिम से जुड़े हुए हैं. तले हुए खाद्य पदार्थ अक्सर पाचन तंत्र के लिए कठिन होते हैं, जिससे पाचन संबंधी असुविधा, सूजन और कब्ज होता है. तले खाद्य पदार्थों को तलने के लिए उपयोग किये जाने वाले तेल में सूजन पैदा करने वाले योगिक होते हैं, जो अधिक मात्रा में सेवन करने पर शरीर में सूजन पैदा कर सकते हैं. पुरानी सूजन को गठिया, मधुमेह और ओंटो इम्यून बीमारियों सहित क प्राई प्रकार की स्वास्थ्य समस्याओं से जोड़ा गया है। ख्याद रखें, अच्छे स्वास्थ्य का मार्ग सोच समझ कर चुने गए विकल्पों और स्वादिष्ट विकल्पों से ही प्रशस्त होता है। यहां हर निवाले से आपके शरीर और आत्मा को पोशन मिलता है।